प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है, आप सभी का welcome है। कैसे हो भाई, सभी ठीक ठाक हैं? तो थोड़ी सी क्लास जो है let start हो पाई थी, उसकी वजह यह है कि पूरे गुड़गांव में आज जो है भयंकर बारिश हो रही है और उस बारिश की वजह से थोड़ा सा आपकी क्लास को जो है हमें आगे करना पड़ा। सर कहाँ रह गए हैं आप, बहुत लेट हैं। जी हाँ सुरुचि सिंह जी, मैं लेट इस बात के लिए हूँ क्योंकि आज पूरे गुड़गांव में भयंकर बारिश हो रही है। लास्ट दो दिन से भयंकर बारिश हो रही है, जिस बारिश की वजह से थोड़ा सा मैं लेट हो गया। बट चलिए अब हम अपने सेशन को शुरुआत करेंगे। आज का सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर मैं आपसे बात करूंगा यहाँ पर तो आपको पता है कि हम जिस टॉपिक को बात कर रहे थे वो जो टॉपिक था हमारा, उस टॉपिक का नाम था ज्वालामुखी। क्या नाम था भैया? टॉपिक का नाम क्या था? टॉपिक का नाम था प्यारे साथियों ज्वालामुखी था, जिसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, इसके इंग्लिश में कहते हैं वॉल्केनो कहते हैं। कल मैं आपको इस टॉपिक को पढ़ा रहा था, ठीक है भैया। तो अब इससे आगे हम बात करेंगे, यहाँ पर इससे आगे हम यहाँ पर बात करेंगे, ध्यान से समझने की कोशिश यहाँ पर करना। तो वॉल्केनो यानी ज्वालामुखी में अगर हम आपसे आपसे बात करें तो कल मैंने आपको एक बेसिक पॉइंट मैंने आपको यहाँ पर बताया था इस वॉल्केनो के बारे में। क्या बताया था मैंने उस बेसिक पॉइंट को थोड़ा सा यहाँ पर आ, हम लोग चर्चा करेंगे, एक मिनट का समय दीजिएगा बस। हमने कहा था कि वोल्केनो यानी ज्वालामुखी होता क्या है, तो ज्वालामुखी जो है अगर बात करेंगे वह छिद्र या दरार जिसके माध्यम से गैस, तरल लावा, राख, जलवाष्प आदि का उद्गार होता है। वह छिद्र या दरार जिसके माध्यम से गैस, तरल लावा, राख, जलवाष्प आदि का उद्गार होता है, क्या कहलाती है? ज्वालामुखी कहलाती है। ज्वालामुखी का संबंध पृथ्वी के आंतरिक भाग से होता है। ज्वालामुखी का संबंध कहाँ से होता है भैया? तो ज्वालामुखी का संबंध पृथ्वी के आंतरिक भाग से होता है। पृथ्वी के आंतरिक भाग का मतलब है, ध्यान रखिएगा, अगर हम आपसे बात करेंगे यहाँ पर तो ये जो है, अगर हम आपसे बात करेंगे ये जो है आप देख रहे हैं यहाँ पर पृथ्वी के आंतरिक बलों के द्वारा जो गैसें एक प्रकार से हैं वे यहाँ पर इस तरीके से बाहर निकल रही हैं। इसकी वजह क्या है? पृथ्वी के आंतरिक बल। क्या? पृथ्वी के आंतरिक बल। तो पृथ्वी के आंतरिक बलों के द्वारा ये ज्वाला भारी मात्रा में बाहर निकल रही है और इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? इसी प्रक्रिया को हम ज्वालामुखी विस्फोट कहते हैं। क्या कहते हैं इस प्रक्रिया को हम? इस प्रक्रिया को हम कहते हैं प्यारे साथियों ज्वालामुखी विस्फोट कहते हैं। इस बात को समझने की कोशिश करना, इस बात को यहां पर समझने की कोशिश यहां पर करना। बात क्लियर भैया, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? दूसरी बात, अब इतनी बात आपको समझ में आ गई कि ज्वालामुखी होता क्या है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पर करेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हैं ज्वालामुखी का विस्फोट कुछ इस तरीके से होता है, भारी मात्रा में लावा वगैरह इससे बाहर निकलता है, भारी मात्रा में लावा वगैरह इससे बाहर निकलता है। अब इसको हमको यहाँ पर समझना है।
ज्वालामुखी से दो क्रियाएं देखने को मिलती हैं। ज्वालामुखी से कितनी क्रियाएं देखने को मिलती हैं? दो क्रियाएं देखने को मिलती हैं। पहली क्रिया क्या है? जैसे भाई हमने कहा कि जब आप ये यहाँ पर देख रहे हैं लावा इतना तीव्र गति से बाहर निकल रहा है, जिसका कम से कम तापमान है यहाँ पर 2000 से लेके 3000 डिग्री सेल्सियस तक का इसका क्या है तापमान है। 2000 से 3000 डिग्री सेल्सियस का क्या भैया तापमान हो जाएगा। और जब 2000 से 3000 डिग्री सेल्सियस यहाँ पर तापमान हो जाएगा प्यारे साथियों, तो इसके जमने से जब ये कूलिंग हो जाता है, जब ये लावा ठंडा हो जाता है, तो ठंडा होने से यहाँ पर कई प्रकार की स्थलाकृतियां बनती हैं। कई प्रकार की क्या बनती हैं भैया? स्थलाकृतियां बनती हैं। और जब यहाँ पर कई प्रकार की स्थलाकृतियां बनती हैं तो उन स्थलाकृतियों को हम अलग अलग नामों से जानते हैं, जिनके बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन कभी कभी क्या होता है भैया, ध्यान रखिएगा, मैंने आपको बताया था ये पर्वत है, इस पर्वत से अगर हम आपसे बात करेंगे तो इस तरीके से लावा बाहर आता है। तो लावा के बाहर आने से यहाँ पर तो क्या बन जाती हैं, कुछ स्थलाकृतियां बन जाती हैं। क्या बन जाती हैं? कुछ स्थलाकृतियां बन जाती हैं। लेकिन कुछ स्थलाकृतियां अंदर ही बन जाती हैं। क्या? अंदर ही बन जाती हैं, अंदर ही बन जाती हैं। कुछ स्थलाकृतियां क्या होती हैं भैया? कुछ स्थलाकृतियां अंदर ही बन जाती हैं। और जब कुछ स्थलाकृतियां अंदर ही बन जाती हैं प्यारे दोस्तों, तो अगर उनके बारे में बात करेंगे कि आखिरकार वो स्थलाकृति कौन सी हैं जो अंदर ही बन जाती हैं, तो यहाँ पर वो तभी तो कह रहा है, वो यही बात यहाँ पर कह रहा है आपसे कि ज्वालामुखी से दो क्रियाएं देखने को मिलती हैं। पहली क्रिया क्या है कि धरातल के नीचे भूगर्भ में इस क्रिया में अंत स्थल कृतियों का निर्माण होता है, जैसे सिल, डाइक और लोपोलिथ। क्या इसको लेपोलिथ भी कहते हैं, सिल, डाइक और लेपोलिथ। तो मैं आपको इसको यहां पर बताऊंगा, ठीक है भैया। चलिए ठीक है जी हाँ, बिल्कुल दिशांत सुहाग जी, बिल्कुल 100% आपका टीजीटी क्लियर होगा। ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ टीजीटी हो या पीजीटी हो, ये पूरी तरीके से आपके लिए उतना ही हेल्पफुल रहेगा, उतना ही हेल्पफुल रहेगा। आप इस क्लास को देख सकते हैं। बात क्लियर है। दूसरी बात यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दूसरी बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा, दूसरी प्रक्रिया क्या है। दूसरी प्रक्रिया के बारे में अगर मैं आपसे बात करूंगा, ध्यान रखिएगा, तो दूसरी प्रक्रिया क्या है भैया? दूसरी प्रक्रिया है कि धरातल के ऊपर की क्रिया, इस क्रिया में गैसर गर्म जल के स्रोत, ज्वालामुखी, धरातलीय प्रवाह, धुआरे आदि घटित होते हैं, आदि घटित होते हैं। जैसे भाई जब आपको पता है जब ये ज्वालामुखी बाहर निकलता है तो गैसर गर्म जल के स्रोत, हम गए थे कहां पर भैया? हम गए थे घूमने के लिए, मैं हिमाचल प्रदेश के मनाली में घूमने के लिए गया। तो हिमाचल प्रदेश के जब हम मनाली में घूमने गए तो वहां पर ध्यान रखिएगा हिडम्बा देवी का एक टेम्पल है। तो हिडम्बा देवी के टेम्पल के पास में ही थोड़ा दूर जब आप चलते हैं तो वहां पर गर्म जल के स्रोत हैं। क्या? गर्म जल के स्रोत। और गर्म जल के स्रोत बड़ा आश्चर्य की बात है, आप जब वहां पर देखोगे वहां पर भैया तो तो वहां पर क्या है कि इस तरीके से एक कुंड है और उस कुंड में अगर आप देखोगे कि वहां पर जो पानी है वो पानी कैसा भैया, बहुत ही गर्म पानी है। कैसा भैया, बहुत ही गर्म पानी है। कैसा पानी भैया, वो पानी कैसा है, बहुत ही गर्म पानी है। शुरुआत में तो मुझे लगा कि वो गर्म पानी जो आ रहा है, ध्यान रखिएगा, वो भैया कैसा होगा भैया, वो गर्म पानी जो है हो सकता है कि कैसा होगा, ये जो कृत्रिम रूप से इन्होंने यहाँ पर लगाया हो अपना क्या बढ़ाने के लिए, पर्यटन बढ़ाने के लिए कृत्रिम रूप से इन्होंने बनाया हो। लेकिन फिर मैंने सोचा कि इतनी सर्दी में, इतने ठंडे प्रदेश में जहाँ का माइनस के पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर चला जाता है, अब ऐसे में इतना हॉट पानी और अवेलेबल कराने के लिए तो बहुत बड़ा बजट खर्च होता हुआ। फिर मैंने वहाँ जो हमारा टूरिस्ट गाइड था, जब हमने उससे पूछा तो उसने बोला कि सर ये तो प्राकृतिक रूप से क्या है, ये प्राकृतिक रूप से, क्योंकि यहाँ पर भगवान का वास है। भाई हिमाचल प्रदेश में अगर हम बात करेंगे और हम हिमाचल पर्वत पर गए थे, भगवान शिव के आसपास का वो पूरा का पूरा क्षेत्र है, भगवान का वास है, वहां पर देवी देवताओं का वास माना जाता है भाई, है ना। तो कहते हैं कि इसलिए वहां पर वो गर्म जल है। तो गर्म जल के स्रोत, धरातलीय प्रवाह, धुआरे <coughs> माफ करिएगा, धुआरों का मतलब क्या है भाई, क्योंकि पूरा का पूरा पर्वतीय प्रदेश मान लेते हैं हम, ये क्या हो जाएंगे, ये भैया यहाँ पर हमने पर्वतीय प्रदेश मान लिए। अब जब ये पर्वतीय प्रदेश है, ध्यान रखिएगा, तो इनसे क्या होगा भैया, इनसे यहाँ पर बात करूंगा, जब ज्वालामुखी विस्फोट होगा तो ये जो बर्फ है, ये बर्फ यहाँ पर पिघल जाएगी। क्यों पिघलेगी? क्योंकि ये जब ज्वालामुखी विस्फोट होगा तो टेम्परेचर सामान्य नहीं होगा, दो हज़ार से तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस का तापमान होगा, दो हज़ार से तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस का तापमान होगा, ध्यान रखिएगा। और जब इतना तापमान होगा तो ये बर्फ सीधी किस में बदल जाएगी, एक प्रकार से गैस में बदल जाएगी। तो यहाँ पर क्या होगा भैया, धुआं धुआं सा दिखाई देता, सा दिखाई देता है, और वो वास्तव में वो धुआं धुआं क्या है, बर्फ का सीधे भाप में बदल जाना। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं धुआरे कहते हैं। क्या कहते हैं, धुआरे की घटना कहते हैं। तो ये सब किसकी वजह से भैया, पृथ्वी के आंतरिक और बाह्य बलों के द्वारा देखने को मिलता है। ये बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई कि नहीं आ गई, बताइए एक बार सारे प्यारे दोस्त कमेंट करके बताएंगे ये बात आपको यहाँ पर समझ में आई कि नहीं आई। आप सभी को गुड आफ्टरनून, आप सभी को नमस्कार। प्यारे दोस्तों एक बार कमेंट जरूर करके बताना कि ये सेशन आपको कैसा लगा। और जो मेरे प्यारे दोस्त ऑफलाइन इस वीडियो को रिकॉर्डेड देखेंगे, ऑफलाइन रिकॉर्डेड इस वीडियो को देखेंगे, वो इस वीडियो के नीचे कमेंट एक बार जरूर करेंगे और बताएंगे कि उनको ये वीडियो कैसा लगा, क्या ये जो हमारा पढ़ाया हुआ है क्या आपके एग्जाम में थोड़ा बहुत हेल्पफुल है या नहीं है, इतना आपको कमेंट करना है। बात क्लियर भैया? चलिए बात क्लियर, आगे समझेंगे अब हम आगे समझेंगे, ध्यान रखिएगा। अब यहां पर आप देख रहे होंगे इस बात को यहां पर समझने की कोशिश करेंगे हम, यहां पर ध्यान रखिएगा क्या समझने की कोशिश करेंगे हम, यहां पर ध्यान रखिएगा। कह रहा है कि ज्वालामुखी से निकलने वाले पदार्थ, आखिरकार ज्वालामुखी से कौन कौन से भी पदार्थ हैं जो ज्वालामुखी से बाहर निकलते हैं। तो ज्वालामुखी से जो बाहर निकलने वाले पदार्थ हैं उनके बारे में हम आपको यहां पर बताएंगे।
कह रहा है कि नंबर एक निकलती है गैस व जलवाष्प। ज्वालामुखी उद्भेदन के समय सबसे पहले गैस व जलवाष्प बाहर आते हैं। जलवाष्प की मात्रा 60 से 90 प्रतिशत तक होती है और यह सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाली गैस H two H two यानी जल यानी गैस। तो अगर आपसे पूछा जाए, आपसे पेपर में पूछा जाए कि ज्वालामुखी विस्फोट के दौरान, ज्वालामुखी विस्फोट के दौरान, ज्वालामुखी विस्फोट के दौरान सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाली गैस, सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाली गैस, तो सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाली जो गैस कौन सी है, तो वो कौन सी हो जाएगी भैया? वो हो जाएगी भैया जलवाष्प। क्या हो जाएगी भैया? वो क्या हो जाएगी भैया? जलवाष्प हो जाएगी। तो भैया कौन सी हो जाएगी भैया? जलवाष्प हो जाएगी। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ज्वालामुखी विस्फोट के दौरान सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाली जो गैस है वो गैस क्या हो जाएगी भैया? जलवाष्प हो जाएगी। इस बात को ध्यान रखिएगा। अच्छा, इससे बहुत सारे कंकड़ पत्थर भी निकलते हैं, इनके बारे में आपको बताऊंगा मैं। ये चित्र के माध्यम से आप यहाँ पर समझ पा रहे होंगे, बहुत सारी चीजें इससे बाहर जो है निकलती हैं। दूसरी बात, अब और क्या क्या बाहर निकलता है इसको समझिएगा। और अगर बात करेंगे कुछ इससे विखंडित पदार्थ जैसे टफ। टफ क्या होता है? एक धूल और राख, धूल और राख का एक मिश्रण जैसा होता है। यहाँ पे जो आकृति देख रहे हो आप, ये जो आकृति है धूल और राख सी आपस में मिली हुई है, ये भी एक आकृति है ज्वालामुखी विस्फोट के समय निकलती है। एक होती है लेपिली, लेपिली होती है मटर के जैसे दाने, मटर के जैसे दाने। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये का जो है मतलब बड़ा पत्थर है, इसके बगल में जहां मैं येलो से मार कर रहा हूं, यहाँ पे छोटे छोटे कुछ कंकड़ पत्थर आपको देखने को मिलेंगे। इनका आकार कैसा है? मटर के जैसा है। बम्ब, इसको बम्ब भी बोलते हैं, इसको बाम्ब भी बोलते हैं, आलू के जैसे टुकड़े। तो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये क्या हो जाएंगे? आलू के जैसे टुकड़े हो जाएंगे। इन्हीं को क्या बोलते हैं? बम्ब बोलते हैं। और इन्हीं में से बड़ा होता है जिसको कहते हैं ब्रेसिया, अखरोट या आंवला जैसे। इनमें ही कुछ बड़े बड़े क्या होते हैं जिनको हम कहते हैं ब्रेसिया या अखरोट या आंवला जैसे टुकड़े आदि चट्टानी टुकड़े बाहर निकलते हैं। तो जब ज्वालामुखी विस्फोट होगा तो इससे बहुत सारी चीजें निकलेंगी। जैसे पहले क्या निकलेगी भैया? टफ निकलेगी। और टफ से बड़ा क्या है? टफ से जो बड़ा हो जाएगा वो हो जाएगा लेपिली। लेपिली क्या हो जाएगा भैया? मटर के जैसी संरचना लेपिली। और लेपिली से जो बड़ा हो जाएगा वो क्या हो जाएगा भैया? बम्ब हो जाएगा या बाम्ब हो जाएगा। लेपिली से बड़ा क्या हो जाएगा? बम्ब बोलते हैं। और बम्ब से बड़ा क्या हो जाएगा? बम्ब से बड़ा हो जाएगा ब्रेसिया। बम्ब से बड़ा क्या हो जाएगा? बम्ब से बड़ा हो जाएगा ब्रेसिया। इस बात को समझना यहाँ पर। भैया टफ क्या है? तो टफ क्या भैया? राख। टफ क्या भैया? राख और जो धूल है उसका मिश्रण है भैया। राख और धूल का मिश्रण क्या भैया? टफ हो जाएगा। लेपिली क्या भैया? लेपिली हो जाएगा मटर के दाने की संरचना, मटर के दाने की संरचना। तो मटर के दाने की जो संरचना भैया वो क्या कहलाएगी? वो कहलाएगी लेपिली कहलाएगी, ध्यान रखिएगा। बम्ब क्या होता है? बम्ब होता है आलू के जैसे टुकड़े। क्या? आलू के जैसे टुकड़े, आलू के जैसे टुकड़े, तो आलू के जैसे जो टुकड़े हैं वो क्या हो जाएंगे भैया, वो हो जाएंगे भैया बम हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा। अगर ब्रेसिया की बात करेंगे तो ब्रेसिया क्या हो जाएगा, आंवला या अखरोट के टुकड़े, आंवला या अखरोट के टुकड़े, आंवला या अखरोट के जैसे टुकड़े, अखरोट के जैसे टुकड़े, अखरोट के जैसे टुकड़े। बात क्लियर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये सारी सारी चीजें यहाँ पर हो जाएंगी, ये सारी सारी चीजें यहाँ पर हो जाएंगी, इन बात को ध्यान रखिएगा। बात क्लियर है, ये तमाम चीजें जो है ध्यान रखिएगा बाहर निकलेंगी। बात क्लियर है। चलिए ओके, हम पीजीटी हैं, हाँ जी, तो पीजीटी हैं ज्योग्राफी से, तो भी भैया आपके लिए सेशन सौ परसेंट महत्वपूर्ण है। आप इस सेशन को सभी लोग ध्यान से देखिए, हैं जी। और एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए। देखिए आप लोग सेशन को लाइक नहीं करें, गलत बात है। जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, सेशन को एक बार लाइक कर दो, और जो इस चैनल पर नए भैया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। क्या चैनल को सब्सक्राइब कर दो प्यारे दोस्तों, ठीक है भैया। ये बात आपको समझ में आ गई। तो ज्वालामुखी से निकलने वाले पदार्थों में ये सारी सारी चीजें यहाँ पर हो जाएंगी। बात क्लियर। कहीं कहीं इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि बम्ब और ब्रेसिया लगभग लगभग समान होते हैं, तो कहीं कोई ब्रेसिया को पहले ले लेता है भैया और बम्ब को बाद में ले लेता है, ऐसे भी कुछ लोग कर देते हैं। बात क्लियर है, समझ में आ गया हो तो यहाँ पर बताइए, फिर हम आगे बात करेंगे। फिर हम भैया कहाँ चलेंगे भैया, आगे बात करेंगे, अगले टॉपिक पर हम यहाँ पर समझेंगे। बात क्लियर है, इस बात को यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इस बात को यहां पर ध्यान रखिएगा, इस बात को यहां पर समझने की कोशिश करिएगा। दूसरी बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, तो अभी तक हमने क्या बात की, अभी तक हमने बात की ज्वालामुखी विस्फोट कैसे होता है उसके बारे में बात कर ली। फिर हमने आपसे यहाँ पर बात कर ली ज्वालामुखी विस्फोट से निकलने वाले पदार्थ, दो प्रकार के पदार्थ निकलेंगे, मतलब जो संरचना बनेगी, बाहर बनने वाली स्थलाकृति, अंदर बनने वाली स्थलाकृति। फिर इससे कुछ टुकड़े निकलेंगे, उन टुकड़ों के बारे में भी हमने आपसे यहाँ पर बात कर ली, उन टुकड़ों के बारे में भी हमने आपसे यहाँ पर बात कर ली। जैसे यहाँ पर हमने कहा था गैस एवं जलवाष्प से निकलेगा सर्वाधिक मात्रा में। दूसरा हमने यहाँ पर ये वाली संरचना भी आपको बता दी जिसमें बम्ब और ब्रेसिया लगभग बड़ी संरचना है थोड़ी सी, लेकिन इसमें कुछ लोग बम्ब को बड़ा मानते हैं और ब्रेसिया को छोटा मानते हैं, तो मैंने दोनों ही रूप यहाँ पर लिख दिए। बात क्लियर है। चलिए गुरुजी, अभी मेरी बीएड सेकंड ईयर है और मैंने अभी बीएड फर्स्ट ईयर के एग्जाम दिए हैं और अभी रिजल्ट नहीं आया है, क्या मैं HTET अप्लाई कर सकता हूँ? प्लीज़ बताना गुरुजी। शायद देखो मेरे हिसाब से आपको कम से कम फाइनल में होना चाहिए, मेरे हिसाब से रिजल्ट मतलब आ जाना चाहिए, तो शायद आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं जसवीर सिंह जी मेरे हिसाब से तो। ठीक है भैया, आगे बात करेंगे, अगले पर चलेंगे। अगला क्या कह रहा है भैया, अगले पर बात करेंगे। यहाँ पर इसके बाद जो संरचना आएगी उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा। अब देखिए आप यहाँ पर इस संरचना को जो देख रहे हैं, ये जो आप यहाँ पर मामला देख रहे हैं, ये लावा, इसको क्या बोल रहे हैं भैया, इसको हम बोल रहे हैं भैया लावा। इंग्लिश में भी क्या बोल रहे हैं भैया, इसको लावा ही बोलते हैं, मैग्मा अंदर होता है।
अब जब ये लावा बाहर है, ध्यान रखिएगा और ध्यान से प्यारे दोस्तों समझने की कोशिश करो, यहाँ पे एकदम क्या रेड जैसा येलो चमक रहा है, एकदम बढ़िया रेड और येलो चमक रहा है। और ये कब चमकेगा? जब इसका टेम्परेचर कितना होगा, इसका टेम्परेचर होगा दो से तीन हजार डिग्री सेल्सियस, दो से तीन हजार डिग्री सेल्सियस। लेकिन आप देख रहे हो धीरे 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 इसके बगल में आप देख रहे हो यहाँ ये ब्लैक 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 संरचना बनती जा रही है। तो ये क्या हो गया भैया, कूलिंग होगी इसकी। क्या कूलिंग होगी, मतलब ठंडा होने के बाद, क्या ठंडा होने के बाद की संरचना है। जब ये ठंडा हो जाता है तब के बाद की ये संरचना, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठंडा होने के बाद की ये संरचना है, इस बात को यहाँ पर नोट करिएगा, इस बात को यहाँ पर समझने की कोशिश करिएगा। ठंडा होने की संरचना है, बात क्लियर है, इस बात को समझने की कोशिश करिएगा। यहां पर अगर हम बात करेंगे भैया मैग्मा की बात करेंगे तो मैग्मा क्या है, इस बात को समझने की कोशिश करना। मैग्मा है धरातल पर मैग्मा को लावा कहते हैं, धरातल पर मैग्मा को लावा कहते हैं। Magma on the surface is called lava. Lava ठंडा होकर, लावा ठंडा होकर चट्टान का रूप धारण कर लेता है, जिसे आग्नेय चट्टान कहते हैं। लावा ठंडा होकर चट्टान का रूप धारण कर लेता है, जिसे आग्नेय चट्टान कहते हैं। The lava cools down and takes the form of rocks which is called igneous rock. जब लावा ठंडा होकर के क्या बना देगा, यही ठंडा होने करके बना के यहाँ पर क्या बना देगा भैया, तो यही बना देगा, यहाँ पर आग्नेय चट्टान का निर्माण करेगा। कौन सी चट्टान? आग्नेय चट्टान का निर्माण करेगा। ध्यान से समझने की कोशिश करेगा। बात आपकी समझ में आ रही कि नहीं आ रही है भैया? सर हम यूपी से हैं, ये हम ठीक हैं जी भैया, कोई बात नहीं भैया, आप उत्तर प्रदेश पीजीटी का पेपर दे रहे हो ज्योग्राफी से, उत्तर प्रदेश पीजीटी का पेपर दे रहे हो ज्योग्राफी से, या फिर आप भैया हरियाणा पीजीटी दे रहे हो ज्योग्राफी से, कोई भी ऑल स्टेट पीजीटी हो, या फिर आप कल परसों डीएसएसबी पीजीटी दो, आप एनवीएस पीजीटी दो, आप केवीएस पीजीटी दो, अगर आपका सब्जेक्ट ज्योग्राफी है प्यारे दोस्तों तो ये क्लास आपके लिए एज वेल एज महत्वपूर्ण है, क्योंकि पीजीटी कोई भी दे लो उनमें क्वेश्चन तो ये पूछे जाएंगे, उनमें क्वेश्चन तो यही पूछे जाएंगे भैया। बस अब आप यहां पर समझो कि लावा दो प्रकार का होता है। लावा कितने प्रकार का होता है? लावा दो प्रकार का होता है। पहला एक लावा होता है जिसको कहते हैं एसिड लावा, दूसरा एक होता है जिसको हम कहते हैं बेसिक लावा। लावा कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। There are two types of lava. Lava कितने प्रकार का हुआ? दो प्रकार का, एसिड लावा और बेसिक लावा। एसिड लावा ध्यान रखिएगा जो गाढ़ा एवं चिपचिपा होगा। एसिड लावा कैसा होगा? एसिड लावा की बात करेंगे तो ये हो जाएगा भैया गाढ़ा एवं चिपचिपा हो जाएगा। गाढ़ा एवं चिपचिपा तब होगा ध्यान रखिएगा जब इसमें सिलिका की मात्रा अधिक होगी। क्या होगी भैया? सिलिका की मात्रा अधिक होगी, सिलिका की मात्रा अधिक होगी। कैसी मात्रा होगी भैया? जब इसमें सिलिका की मात्रा अधिक होगी तब ये जो लावा कहलाता है गाढ़ा एवं चिपचिपा कहलाएगा। बेसिक लावा कहलाएगा हल्का एवं पतला लावा। क्या कहलाएगा?
हल्का एवं पतला लावा, हल्का एवं पतला लावा जब होगा ध्यान रखिएगा जब इसमें सिलिका की मात्रा हल्की होगी। क्या? सिलिका की मात्रा कम होगी, सिलिका की मात्रा कम होगी। क्या होगी भैया? सिलिका की मात्रा क्या हो जाएगी भैया? कम हो जाएगी। सिलिका की मात्रा क्या हो जाएगी भैया? कम हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। अच्छा, दूसरी बात को यहां पर समझने की कोशिश करिएगा, एसिड लावा जो होगा गाढ़ा चिपचिपा होगा, तो इस एसिड लावा से क्या बनता है भैया? पर्वतों का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? एसिड लावा से किसका निर्माण होता है? पर्वतों का निर्माण होता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। दूसरी बात ध्यान रखिएगा, बेसिक लावा की बात करेंगे तो बेसिक लावा से किसका निर्माण होगा भैया? पठारों का निर्माण होगा। किसका निर्माण होगा? पठारों का निर्माण होगा। प्यारे दोस्तों सुरुचि सिंह जी, मैं आप सभी को बता दूं, देखो भैया टीजीटी और पीजीटी दोनों एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये ज्योग्राफी की क्लास दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। टीजीटी में भी ज्योग्राफी आता है और पीजीटी में भी आता है। पीजीटी में थोड़े कठिन प्रश्न आते हैं, पीजीटी में थोड़े कठिन प्रश्न आते हैं, टीजीटी में थोड़े आसान से प्रश्न आते हैं, आसान प्रश्न आते हैं। तो दोनों का कॉम्बिनेशन है। ये जो मेरी क्लास है रोजाना बारह बज के पंद्रह मिनट वाली ये जो क्लास है भैया, ये क्लास सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। आप टीजीटी वाले पेपर की तैयारी कर रहे हो या पीजीटी वाले के लिए। सुरुचि सिंह जी समझ में आ गया आपके? और भैया सब्जेक्ट कौन सा है? सब्जेक्ट तो आपका ज्योग्राफी है ना। अब भैया ज्योग्राफी को हिंदी में क्या बोलते हैं? भूगोल बोलते हैं। अब प्यारे साथियों भूगोल तो एक समान रहेगा ना, चाहे आप कोई भी परीक्षा दे लीजिए, आप यूपी में दे लीजिए, हरियाणा में दे लीजिए, उत्तराखंड में दे लीजिए, कोई भी दे लीजिए, है भैया। जब आप पुलिस की तैयारी करते हैं, रेलवे की तैयारी करते हो, सी टेट की तैयारी करते हो, सुपर टेट की तैयारी करते हो, हरियाणा टेट की तैयारी करोगे, पीजीटी ज्योग्राफी तो उतनी आएगी। बस पीजीटी में जब पढ़ोगे तो थोड़ा गहराई में पढ़ना होगा, टीजीटी में थोड़ा उससे हल्का पढ़ना होगा, स्पेशली और कम एग्जाम दे रहे हो तो वहां पर भी यही पढ़ना होगा। तो मेरे प्यारे साथियों ध्यान से चीजों को समझो, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण बात हो जाएगी। बात क्लियर है? बढ़िया कंटेंट मैं आपको दे रहा हूं, एकदम बढ़िया पीपीटी बना के, तो आप इसको ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। तो मैग्मा में ये हो जाएगा, मैग्मा क्या हो जाएगा? मैग्मा यानी लावा इसको कहते हैं। अच्छा, इसमें अंतर क्या है मैग्मा और लावा में? ध्यान रखिएगा, दो चीजें होती हैं। लावा जब कहेंगे जब ये धरातल से बाहर आ जाएगा, जब ये धरातल से बाहर आ जाएगा, तो जब ये धरातल से बाहर आ जाएगा तो उसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा लावा कहा जाएगा। मैग्मा कब कहेंगे भैया? मैग्मा कहेंगे जब ये धरातल के अंदर होगा। क्या होगा? धरातल के अंदर होगा। तो धरातल के अंदर और धरातल से बाहर, धरातल के अंदर और धरातल के बाहर। इस बात को समझने की कोशिश यहां पर करिएगा। बात क्लियर है भैया प्यारे दोस्तों? बताइए, बात क्लियर है प्यारे दोस्तों? इस बात को नोट कर लीजिएगा, इस बात को याद कर लीजिएगा। अब आप अंतर समझ पा रहे हैं कि सर लावा क्या होता है, मैग्मा क्या होता है। तो लावा वो है जब वो धरती के बाहर आ चुका है, ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, लावा धरती के बाहर आ गया तो उसको लावा कहेंगे। लेकिन कुछ जो अंदर रह गया उसको हम क्या कहेंगे भैया? उसको हम कहेंगे भैया मैग्मा कहेंगे। क्या कहेंगे? मैग्मा कहेंगे। मोना सिंह कह रही है सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा? मोना, हमारी एप्लीकेशन पर इसका पीडीएफ डलवा दिया जाएगा, कल की पीडीएफ भी वहां पर डलवा दी जाएगी। पीडीएफ बन रहा है, इसको बाद में पढ़ाने के बाद पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगी। आपकी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमारे ऐप की लिंक दे रखी है, हमारे एप्लीकेशन की लिंक दे रखी है। हमारा ऐप क्या भैया? अड्डा 247, उसको डाउनलोड कर लीजिए। क्या कर लीजिए भैया? उसको उसको डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर आप जाएंगे तो आपको पीडीएफ इसकी सारी प्रोवाइड हो जाएंगी। ठीक है, चलिए क्लियर है यहां तक, बहुत बढ़िया। ठीक है भैया, इस बात को ध्यान रखिएगा, इस बात को समझने की कोशिश करिएगा। आगे बात करेंगे, ये बात समझ में आ गई। सुरुचि सिंह जी, आप मुझे कहीं पर भी शेयर कर सर्च कर सकती हैं, आप मुझे टेलीग्राम पर सर्च कर सकती हैं। आप जानती हैं मेरा नाम क्या है, तो सुरुचि सिंह जी मेरा नाम क्या, अनुपम भारद्वाज। क्या नाम है मेरा? अनुपम भारद्वाज। क्या पढ़ाता हूं मैं? जी के जी एस पढ़ाता हूं। तो आप कहीं पर भी टेलीग्राम वगैरह पर, यूट्यूब वगैरह पर, हर जगह मुझे सर्च कर सकते हो जी के जी एस By Anupam भारद्वाज के नाम से। वहां आप मुझसे अपने पूरे डाउट पूछ सकते हो, है ना। अनुपम भारद्वाज के नाम से मुझे आप कहीं पर भी सर्च कर सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बात करेंगे। और बाकी किसी भी हेल्प के लिए आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आपकी सारी की सारी प्रॉब्लम का समापन हो जाएगा। आगे बात करेंगे, ठीक है। चलिए सर, इसकी फीस लगी क्या ऐप डाउनलोड करने के लिए? जी नहीं, कोई बिल्कुल फीस नहीं, बिल्कुल फ्री है। अरे पढ़े लिखे आदमियों, क्या कहूं मैं आपसे, बताइए, अरे क्या कहूं मैं आपसे। देखो आपको बस गूगल पे जाना है, यहाँ पर आप गूगल पे चले गए भैया, ये देखिए अब हम ये जैसे हम यहाँ पे डालें आ, प्ले स्टोर डालें, और जैसे ये तो आपका गूगल प्ले स्टोर है, अब ये तो गूगल प्ले स्टोर, लेकिन हमें क्या जाना है। अब देखो जैसे आप गूगल प्ले स्टोर पर जाओगे तो देखो यहाँ पर अपने ऐप पे जाना है आपको, तो यहाँ पर जब आप सर्च करोगे इसमें तो यहीं पर आपको हमारी अड्डा की ऐप मिल जाएगा। अब जैसे यहाँ पर आप चले गए, है ना, यहाँ पर आप डाल दो अड्डा, अड्डा इंडिया नंबर वन गवर्नमेंट ऐप, चले गए भैया। ये देखो ऐप इसमें पहले से हमारा इंस्टॉल हो रखा है, वहां पर आप जाइए, ऑल कोर्सेज की तैयारी हमारे पास होती है, तो ऐप डाउनलोड करने की कोई फीस नहीं है। उसके बाद लेकिन ध्यान रखिएगा, और आप यदि टीचिंग में अगर आप हरियाणा टेट की तैयारी कर रहे हैं तो कहाँ गया हरियाणा टेट भैया, अरे मिल जा भाई, कहाँ गया HTET. हरियाणा टेट की अगर तैयारी करोगे तो वहां पर आपके लिए बैच ये अवेलेबल है, आप यहां पर बैच ले सकते हो। इसकी फीस है, ऐप डाउनलोड करने के लिए कोई भी फीस नहीं है, पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएगी वहां पर। HTET हरियाणा टेट कंप्लीट जो है टीजीटी पीजीटी होम साइंस की तैयारी कर रहे हो आप, पीजीटी हिस्ट्री की तैयारी कर रहे हो, केमिस्ट्री की तैयारी कर रहे हो, फिजिकल एजुकेशन की तैयारी कर रहे हो, computer science, Hindi, biology, Sanskrit, maths, ये यहाँ पर आपको बैचेस मिल जाएंगे भैया। इनको परचेस कर लोगे, इनको परचेस करोगे तो इनमें डिस्काउंट आपको चाहिए। तो जैसे मैं अगर मैं आपसे बात करूं, आप लेवल वन के लिए पढ़ रहे हो तो देखो पेपर वन के लिए HTET पीआरटी के लिए पढ़ रहे हो तो पीआरटी के बैच यहां पर फीस कितनी है, चार हजार नौ सौ निन्यानवे। अब इस चार हजार नौ सौ निन्यानवे में व्यू ऑफर पर जाओ और व्यू ऑफर में मैं यहां पर आपको इंटर कूपन कोड बता दे रहा हूं, वाई चार सौ पच्चीस, इसको याद कर लेना, इसको याद कर लेना कोड को। कोड क्या है, वाई चार सौ पच्चीस, इसको अप्लाई कर दो। अप्लाई कर दोगे प्यारे साथियों, देखो केवल केवल कितना भैया, ग्यारह सौ उनचास रुपए में। कितने में? केवल और केवल ग्यारह सौ उनचास रुपए में आप हरियाणा टेट पीआरटी की तैयारी हमारे साथ में कर सकते हो। हमारी पूरी की पूरी टीम इसमें आपको पढ़ाएंगी। क्लासेस का शेड्यूल क्या है वो मैं आपको दिखा दे रहा हूं। यहां पर कितने का पड़ रहा है भैया, ग्यारह सौ उनचास में, लेकिन कोड क्या है, बाई चार सौ पच्चीस। अच्छा, इसमें उनचास रुपए और कम हो जाएंगे जब आप इसको अपने एप्लीकेशन से खरीदोगे तो, तो वहां पे जाके इसको खरीद सकते हो। Check the study plan here, यहां पर आपको ध्यान रखिएगा सारे के सारे टीचर पढ़ाएंगे। स्टडी प्लान हम लोग पहले दे देते हैं, हमें खास तकनीकी का प्रयोग करते हैं आपको पढ़ाने के लिए। जैसे यहां पर देख लो, तीन अक्टूबर से आपका बैच स्टार्ट हो रहा है। Monday Tuesday Monday Tuesday Thursday Friday Saturday, Wednesday की मतलब छुट्टी पड़ रही होगी इसमें कुछ, तो ऐसे करके दे रखा है। नौ से दस नवनीत सर हिंदी पढ़ाएंगे, दो से तीन आयुष सर मैथ पढ़ाएंगे, तीन से चार इंग्लिश पढ़ाएंगे निधि अरोरा मैम, चार से पांच साहिल सर रीजनिंग पढ़ाएंगे, छह से सात भैया आपको यहाँ पर ईवीएस सोलंकी सर पढ़ाएंगे, नौ से दस आपको हिमानी मैम सीडीपी पढ़ाएंगी। ये सारे के सारे टीचर पढ़ाएंगे, सबके टॉपिक यहाँ पर लिखे हुए हैं। पूरी तरीके से आपका बैच बनाया गया एकदम से ग्यारह नवंबर तक का बढ़िया ब्रीफ बैच है और एकदम बढ़िया, इतना बढ़िया टीचर, इतना सब कुछ बढ़िया, मात्र कितने रुपए में, ग्यारह सौ उनचास रुपए में। कैसे मिलेगा? कोड वाई चार सौ पच्चीस को अप्लाई करके, कोड वाई चार सौ पच्चीस को अप्लाई करके। तो बस मस्त होकर के पढ़ते रहिए भैया, ये सारी की सारी बातें हैं। पीजीटी ज्योग्राफी का बैच आ जाएगा मोना सिंह जी, कल तक आपको पीजीटी ज्योग्राफी का बैच मिल जाएगा। तो मेरे साथ में यूं ही पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इससे आगे हम आपसे कल मुलाकात करेंगे, अपना ध्यान रखिएगा। कोर्स लेते समय कोड आपको क्या लगाना है, वाई चार सौ पच्चीस लगाना है। क्या लगाना है, वाई चार सौ पच्चीस। चलिए ऑफलाइन कमेंट करके बताइएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा। बात क्लियर भैया, इस बात को ध्यान रखिएगा।